हेलो गुड मॉनिंग स्टुडेंट्स आज हम करेंगे ल्सीयम ल्सीयम की फुल फॉर्म है लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल ठीक है अब फुल फॉर्म तो सबको ही पता होती है सबसे पहले तो यह समझो की ल्सीयम होता क्या है ल्सीयम हम दो या दो से ज़्यादा संख्याओं का निकाल सकते हैं उन संख्याओं का ल्सीयम एक वो छोटे से छोटी संख्या होती है जिसको वो सारी संख्याओं कम्प्लेटली डिवाइड कर सकती है समझ में आ गया ल्सीयम क्या होता है वो छोटे से छोटी संख्या होती है जिसको वो सारी संख्याएं completely divide कर सकती है ठीक है अब हम LCM निकालना सीखेंगे जैसे कि 8, 12, 26 इसका हमें क्या निकालना है LCM तो ये होता है LCM का symbol ठीक है हम ऐसे लिखते हैं clear है यहां लिखेंगे 8, 12, 26 हम इसको सबसे पहले एक तरीके से divide ही होता है यह तो सबसे पहले हम छोटे से छोटे number से करेंगे ठीक है अब यह तीनों ही 2 से हो रहे हैं तो हम करेंगे 2 से ठीक है 2 की table में 8 कितने प्याता है 4 पे तो 2, 4 जा 8, 12 कितने प्याता है 6 पे तो 2, 6 जा 12 और इसको 26 को करेंगे तो देखो, 2 1s are 2, ठीक है, और 2 3s are 6, यह आ गया, अब फिर करेंगे, 2 2s are 4, 2 3s are 6, अब यह देखो, 2 की टेबल में 13 तो होता ही नहीं है, तो हम 13 को ऐसे का ऐसे ही लिख देंगे, फिर हम 2 से करेंगे, 2 1s are, अब 3 भी नहीं होता, तो 3 का 3, और 13 भी नहीं होता, तो 13 का 13, अब ये बचा हमारे पास 3 और 13 दोनों ही किसी एक comment table में तो आते नहीं है तो दोनों को अलग-अलग कर देंगे 3 से कर देंगे पहले ये 1 का 1 3 वंजा 3 और 13 का 13 फिर कर देंगे 13 से 1 का 1 1 का 1 13 वंजा 13 क्लियर है अब हम यहां लिखेंगे LCM of 8 12 26 बराबर इसका LCM कितना हो जाएगा ये सारे ही factors कि क्या कर देंगे हम multiply 2 multiply 2 multiply 2 multiply 2 multiply 3 multiply 13 क्लियर है अब इनके आपस में multiply कर देंगे तो ये इनका क्या जाएगा LCM जैसे कि 2 2s आ 4 4 2s आ 8 8 3s आ 24 24 की और 13 की multiply करेंगे तो कितना जाएगा 312 ठीक है तो ये 312 क्या है एक वो छोटे से छोटी संख्या है जिसको 8 12 26 तीनों ही डिवाइड कर सकते हैं इससे छोटी कोई ऐसे संख्या नहीं है जिसको ये तीनों ही डिवाइड कर पाएं क्लियर है अब एक कोशन और कर लेते हैं जिसे थोड़ा सा अच्छे से क्लियर हो जाए जैसे कि 180 200 350 अब इन तीनों का निकालेंगे इनका भी हम ऐसे ही निकालेंगे यहां लिखेंगे 180 200 and 350 क्लियर है तो से पहले फिर हम छोटे से छोटे से ही करते हैं ठीक है तू से ही करेंगे 2 9s आ 18 0 की 0 2 1s आ 2 0 की 0 0 की 0 ठीक है 2 1s आ 2 यहां से देखो कितना बचा 1 1 बच गया अब 1 को 5 में एड नहीं करना इस 1 के आगे 5 लिखना है ठीक है तो कितना बन गया 15 2 की टेबल में 15 नहीं आता इससे छोटा 2 7s आ 14 ठीक है अब 14 आ गया लेकिन फिर 1 बच गया और 1 के आग 25 जा 10 इस तरीके से करना है क्लियर है फिर 2 से कर देंगे इसको करेंगे 24 जा 8 1 बचा कितना बन गया 10 25 जा 10 यहां से 25 जा 10 0 की 0 अब 175 तो 2 से डिवाइड हो गा ही नहीं तो 175 का 175 क्लियर है फिर 2 से कर लो अब 45 भी नहीं होता तो 45 का 45 25 sorry 50 को करेंगे तो 2 2 जा 4 2 5 जा 10 175 भी नहीं होता क्लियर है अब 2 से तो इन में से कोई होई नहीं रहा अब 3 से कर के देख लो 3 से यह हो जाएगा 3 1 जा 3 कितना बचा 1 और आगे क्या लगा दिया 5 तो कितना बन गया 15 तो 3 की टेबल में 5 पे क्लियर है 25 3 की टेबल में आत ऐसे कर ऐसे ना ही 175 3 से डिवाइड होगा क्लियर है अब फкий 3 से 35 जा 15 यह तो होगा नहीं और यह भी नहीं होगा अब ये किस से जाएगा? 3 से अब इन में से कोई भी नहीं जाएगा तो अब 4 से भी कोई नहीं जाएगा तो किस से कर देंगे? 5 से 5 बन्जा 5 55 बन्जा 25 और 5 की टेबल में ये 5 3 बन्जा 15 कितना बचा? 2 आगे क्या लगा दिया? 5 कितना बन गया? 25 5 तो 5 5 जा 25 ठीक है फिर 5 की टेबल में 5 बन जा 5 5 7 जा अब फिर 7 की टेबल में क्लियर है देखो लास्ट में तिनों ही 1 बना गए न तब तक हमें इसको सॉल करते रहना है अब हम निकाल देंगे LCM of 180, 200 and 350 50 is equal to कितना आजाएगा भई देखों यह सारे फैक्टर्स की मल्टिप्लाई कर दो तू मल्टिप्लाई 2 मल्टिप्लाई 2 मल्टिप्लाई 3 मल्टिप्लाई 3 मल्टिप्लाई 5 मल्टिप्लाई 5 मल्टिप्लाई 7 क्लियर है देखो भई करो 2 2's are 4, 4 2's are 8, ठीक है, और 8 3's are 24, 24 3's are 72, 72, 72 की 5 के साथ करेंगे, 72 की किस के साथ करेंगे, 5 के साथ, ठीक है, कर दोगे, कितना जाएगा, 360, 360 की फिर 5 से करेंगे, कितना जाएगा, 1800, 1800 की फिर 7 से करेंगे, कितना जाएगा, 12,600, कितना जाएगा, 12,600, आप मल्टिप्लाई करके देख लेना, क्लियर है, अब ये 12,600 वो छोटे से छोटी संख्या है, जिसको ये तीनों ही completely divide कर सकते हैं, इससे छोटी कोई भी ऐसी संख्या नहीं है, जिसको ये तीनों ही divide कर सके हो सकता है, कोई ऐसी संख्या हो, जिसको ये divide कर देगा, ये कर देगा, बट ये नहीं कर पाएगा, अगर तीनों का ही कोमन निकाले, जिसको तीनों ही divide कर सकते हैं, तो सिर्फ और सिर्फ वो यही है, छोटे से छोटी संख्या, क्लियर है, ओके